हेलो एवरीवन, तो आज हम लोग देखने वाले हैं कि terms that define a options contract. तो अगर मैं ऑप्शंस कॉन्ट्रैक्ट को देखूं तो पहली चीज जो मेरे पास आएगी वो आएगी option buyer. Okay, so option buyer कौन से रहते हैं? जैसे हम लोगों ने देखा था स्टार्टिंग में, there are two types of buyer. कौन सा? One is a call buyer and second कौन है मेरा? Is a put buyer. Okay, मेरे पास दो टाइप ऑफ बायर रहते हैं, call buyer and put buyer. तो इसमें क्या होता है, कॉल बायर को हमेशा राइट होता है to buy, okay, right to buy, and put buyer को क्या होता है, राइट टू सेल होता है। ठीक है ना। बाद में क्या था, एक था option सेलर। तो option सेलर्स भी यहाँ पे there are two types of seller. कौन से टाइप ऑफ सेलर रहते हैं? One is a call seller and second one is what, put seller. अभी call seller and put seller को अगर मैं देखूं तो दोनों को ऑब्लिगेशन होता है। ओके, ऑब्लिगेशन। अभी ऑब्लिगेशन टू क्या होता है, कॉल सेलर को ऑब्लिगेशन टू सेल, ओके, और यहां पे ऑब्लिगेशन टू बाय होता है। ओके, इसके बाद अगर मैं देखने जाऊं यहां पे, फिर आता है हमारा option प्रीमियम। अभी option प्रीमियम को अगर मैं देखने जाऊं तो option प्रीमियम आपको क्या बताता है? Option प्रीमियम एक्चुअली बता रहा है कि वो कॉन्ट्रैक्ट का एक्चुअल प्राइस क्या है based on expiry, based on IV, based on implied volatility. तो आईवी वगैरह हम लोग आगे देखेंगे, लेकिन option प्रीमियम ना दो चीजें याद रखना इसमें कि it made up of two things. पहली चीज intrinsic value plus time value, इसे हम लोग एक्सट्रिंसिक भी कहते हैं। ओके, ये एक चीज याद रखना। अभी इंट्रिंसिक एक्सट्रिंसिक क्या होता है वो भी मैं बताऊंगा, लेकिन ये दो चीजें याद रखना, option premium made up of two things, intrinsic value and the time value. Okay, इसके बाद ना यहाँ पे आता है मनीनेस। अगर मैं इसे थोड़ा और नीचे रखूं, let's see, इसमें ना हम लोग मनीनेस भी देखेंगे। ओके, तो मनीनेस को अगर मैं देखूंगा यहाँ पे तो जनरली एक होता है एटीएम, एक होता है ओटीएम एंड एक होता है आईटीएम। इसका फुल फॉर्म क्या है तीनों का? एटीएम मतलब at the money, okay, OTM मतलब out of the money and ITM मतलब in the money. Okay, now कैसे फिगर आउट करें कि at the money, out of the money और इन द मनी क्या है? तो एट द मनी मतलब क्या कि करंट मार्केट प्राइस के नजदीक का जो भी स्ट्राइक है, near by current market price strike, जो भी प्राइस करंट मार्केट प्राइस के आसपास का जो भी नजदीक का स्ट्राइक है वो मेरा एट द मनी होता है। उसके ऊपर अगर मैं देखूं, मतलब सपोज अगर मैं 1000 पे स्टॉक है तो स्ट्राइक्स कैसे रहेंगे, लेट्स सी, यहाँ पे रहेगा 1100, यहाँ पे रहेगा 1200, 1300, 1400, ऊपर क्या रहेगा 900, 800, 700 और 600, बराबर। तो सपोज ये एट द मनी है, करंट रेट स्टॉक चल रहा है सपोज 998 के आसपास। ओके, तो सीएमपी क्या है, करंट मार्केट प्राइस क्या है 998, तो मेरा एट द मनी क्या आ गया 1000। क्यों? क्योंकि करंट मार्केट के नजदीक का जो भी स्ट्राइक रहेगा वो मेरा एट द मनी स्ट्राइक रहेगा। ओके, यहाँ पे call option है और यहाँ पे put option है। ओके, लेट्स एग्जांपल। अभी सिंपल देखो, अगर स्टॉक के हायर स्ट्राइक्स कॉल के लिए अभी समझो, अगर 1000 के ऊपर के जो भी स्ट्राइक्स है, मतलब 1100, 1200, 1300, वो क्या है कॉल के out of the money strikes, ये क्या हो गए ओटीएम स्ट्राइक्स हो गए। ओके, और वही 1000 के नीचे के मतलब 900, 800, 600, ये क्या हो गए in the money strikes. Simple है। Now put की तरफ देखो, 1000 पे अगर बाजार है तो 1000 के ऊपर के मतलब स्पेसिफिकली जो भी 1100, 1200, 1300, 1400 स्ट्राइक्स है वो पुट के इन द मनी स्ट्राइक्स होते हैं, एंड पुट के ओटीएम स्ट्राइक्स क्या रहेंगे, जो भी 1000 के नीचे के स्ट्राइक्स रहेंगे वो। ओके, तो वाइस वर्सा करना है, यहाँ जो अगर आपने कॉल की तरफ से समझ लिया तो आपको सेम उसका उल्टा आपको पुट की तरफ लेके आना है। सो ऑप्शंस कॉन्ट्रैक्ट में ये सारी चीजें होते हैं। अगर मैं अगर, अ, ऑप्शन चेन यहाँ पे ओपन करूं, लेट्स सी, देखो banknifty ओपन है, banknifty करंटली ट्रेड कहाँ पे कर रहा है 50,976, अगस्त एक्सपायरी है 28 अगस्त। इसके नजदीक का स्ट्राइक देखो 51,000 है, इसलिए वो एटीएम है, देखो थोड़ा डार्क रेड है, ये कॉल है एंड ये पुट है। ओके, अभी देखो 51,100, 51,200, 300, 400, ये क्या है कॉल के out of the money strikes, और ये क्या है कॉल के इन द मनी स्ट्राइक्स, जो भी लोअर स्ट्राइक्स है। पुट का भी देखो यहाँ पे, पुट का अगर आप देखोगे तो जो भी हायर स्ट्राइक्स है वो पुट के इन द मनी स्ट्राइक्स होंगे, जो light green colour, light blue colour से बताया है, और ये जो लोअर स्ट्राइक्स है वो पुट के out of the money strikes. Okay, अगर इसके बारे में और इन डिटेल जानना है सो प्लीज एक बार नीचे सारी डिटेल्स लखी, लिख के रखी है, सो प्लीज एक बार चेक करो। And that's it for the today.